Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, जैसा कि आपका Delhi Forest Guard का Answer key आ गया है और बहुत सारे कैंडिडेट का सवाल है कि सर मेरा इतने नंबर है तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा कि नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम देखेंगे कि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है, यानी कि अगर आपके कितने नंबर बने हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम सारा कुछ इन्फॉर्मेशन कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो की सीरीज को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारे आगे वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम देखते हैं बहुत सारे कैंडिडेट का ओपिनियन, यानी कि बहुत सारे कैंडिडेट जिनका मार्क उन्होंने अपना खुद मेंशन किया है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले देख लेते हैं कुछ कैंडिडेट का मार्क, उसके बाद हम देखेंगे कट ऑफ एनालिसिस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Delhi Forest Guard Answer key, यानी कि Answer key आने के बाद से कुछ कैंडिडेट ने अपना मार्क भेजा है, यानी कि अपना मार्क टाइप करके मैसेज किया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मनीष जी हैं, इनका 80 नंबर है, यानी कि 80 मार्क है, you are category से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 127 यानी कि 127 जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर 96 है, यानी कि यह एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं 118 यानी कि 118 मार्क हैं और ये एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं यानी कि 130 मार्क है जो ई डब्ल्यू एस वर्ग से बिलोंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि 130 यानी कि जनरल का मैक्सिमम लोग बता रहे हैं, यानी कि 130 उनका अटैम्प्ट है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ई डब्ल्यू एस से 110 अटैम्प्ट किए हैं यहाँ पर विपिन कुमार ने। और ऐसे ही यानी कि बैकवर्ड क्लास से, यानी कि बैकवर्ड क्लास से ए से 70 नंबर इस यहाँ पर बने हैं इनके। और 128 जनरल कैटेगरी से यहाँ पर इनका बना है, यानी कि आकाश जी का बना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो आपका नॉर्मल अटैम्प्ट है, यानी कि जो आप बोल सकते हैं कि जनरल कैटेगरी का जो नॉर्मल मार्क जो बन रहा है यहाँ पर, वह 130 बन रहा है। और जबकि ओबीसी वर्ग का आप कह सकते हैं यानी कि बीसी वर्ग का 120 के आसपास में बन रहा है। तो फ्रेंड्स, हम यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि इनका कट ऑफ कितना रहने वाला है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं you are category का 124। तो फ्रेंड्स, अगर आपका 120 से अबव बन रहा है तो आप यहाँ पर सेफ जोन में हैं समझिए, क्योंकि अगर आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, यानी कि मान लीजिए अगर आपका 120 है और आपके अगर कम नंबर यानी कि कम ही नंबर का गलत हुआ होगा और अगर आपका 120 मार्क अभी बन रहा है तो आपका जब नॉर्मलाइजेशन होगा तो यहाँ पर आपका 10 मार्क या 20 मार्क बढ़ सकता है। तो ऐसे में आपका बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो सकता है। और फ्रेंड्स, जैसे कि यहाँ पर अनिल कुमार जी हैं, इन्होंने 131 मार्क पाया है, वो भी एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इनका 100% है कि इनका सिलेक्शन हो चुका है, यानी कि इनको अब फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए।
तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले देखते हैं कि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है, यानी कि अगर आपके कितने नंबर बनते हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि अगर आपके 120 मार्क्स से अधिक बन रहे हैं तो आपको ऐसे ही फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। लेकिन अगर आपको यानी कि अगर 120 से अगर ऊपर है, यानी कि 110 से ऊपर है, तो ऐसे में अगर आपका नॉर्मलाइजेशन होगा तो आप कह नहीं सकते हैं कि आपका कितना नंबर बढ़ सकता है। ये आपकी एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है। अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी होगी तो आपका अगर मार्क 110 भी है और यहाँ पर अगर नॉर्मलाइजेशन होगा तो आपका मार्क बढ़ के 130 भी हो सकता है, तो ऐसे में आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो फ्रेंड्स ऐसे में हम देखते हैं कि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है, यानी कि अगर आपके कितने नंबर बन रहे हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। तो फ्रेंड्स सबसे पहले देखते हैं Delhi Forest Guard का मेल वर्ग का कट ऑफ कितना जाने वाला है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कट ऑफ एनालिसिस देखने से पहले मैं आपको बता देना चाहूँगा कि यहाँ पर जितने भी मार्क बताए जाएंगे वो आपका नॉर्मलाइजेशन मार्क पे बेसिस होगा, ना कि आपके रॉ मार्क पे बेसिस होगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका प्रेजेंट टाइम में 120 मार्क बन रहा है और अगर आपका बाद में 100 यानी कि अगर आपका 15 मार्क बढ़ गया तो ऐसे में आपका 135 हो गया, यानी कि 135 मार्क बन गए और ऐसे में आपका सिलेक्शन हो गया। तो यहाँ पर जो मार्क बताया जाएगा आपको वो आपका नॉर्मलाइजेशन के बाद से बताया जाएगा, ना कि आपके रॉ मार्क पे बेसिस होगा। और ऐसे में मैं आपको बता देना चाहूँगा कि सबसे पहले कि अगर आपका प्रेजेंट टाइम में 110 यानी कि अगर आपका 110 या 120 मार्क बन रहा है और अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू ही कर देनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है कि आपके कितने नंबर बढ़ेंगे। जैसे कि मान लीजिए अगर आपका यहाँ पर 110 बन रहा है और अगर आप यानी कि ओबीसी वर्ग से बिलोंग करते हैं और अगर आपका यहाँ पर 20 नंबर भी प्लस हो गया तो आपका 130 मार्क हो गया, तो ऐसे में आपका सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा। तो ऐसे में आपका एक्यूरेसी पे डिपेंड करता है। तो अगर आपका 110 से ऊपर है या 120 से ऊपर है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू ही कर देनी चाहिए। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं कि आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना रहने वाला है, यानी कि आपका कट ऑफ कितना जाने वाला है जो नॉर्मलाइजेशन पे बेसिस होगा। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आप मेल हैं तो आपका 135 से 140 के बीच में कट ऑफ जाने का संभावना है। और ई डब्ल्यू एस वर्ग के लोगों के लिए यानी कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन के लोगों के लिए 132 से 137 के बीच में कट ऑफ रहने का संभावना है। और ओ बी सी वर्ग के लोगों के लिए यानी कि अदर बैकवर्ड क्लास के वर्ग के लिए मेल में 130 से 135 के बीच में जाने का संभावना है। और अगर आप एस सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आपका 125 मार्क बन रहा है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, यानी कि 125 से अगर 130 के बीच में अगर आपका मार्क बन रहा है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। यहाँ पर आपका सेफ जोन है।
और फ्रेंड्स एस टी कैटेगरी के लिए यानी कि शेड्यूल ट्राइब कास्ट के लिए यहाँ पर एस सी कैटेगरी से यहाँ पर मिनिमम ही मार्क मिलता है, यानी कि यहाँ पर एस सी से कम ही यहाँ पर कट ऑफ़ जाता है। तो अगर आप एस टी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपका 120 से अगर प्लस में है तो आप यहाँ पर फिजिकल की तैयारी शुरू ही कर दें, यानी कि आपका नॉमिनेशन के बाद से अगर 120 भी चला जाएगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और ई एक्स सर्विसमैन के लिए अगर आपका 90 मार्क्स से अधिक बन रहा है तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर 90 से प्लस होने पर आपका सिलेक्शन का पूरा 100 परसेंट गारंटी है कि हो ही जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम देखते हैं फीमेल वर्ग के लोगों के लिए, यानी कि फीमेल के लिए कितना कट ऑफ जाने का संभावना है। तो अगर आप फीमेल हैं और अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करती हैं तो आपका 125 से 130 कट ऑफ रहने का संभावना है। और ई डब्ल्यू एस वर्ग के लोगों के लिए, यानी कि ई डब्ल्यू एस वर्ग के फीमेल लोगों के लिए 122 से 127 कट ऑफ रहने का संभावना है। और अदर बैकवर्ड क्लास से, यानी कि अगर आप अदर बैकवर्ड क्लास से बिलोंग करती हैं तो आपका कट ऑफ जो है वो 120 से प्लस में जाने का संभावना है, यानी कि 120 से 125 के बीच में रहने का संभावना है। और अगर आप एस सी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, यानी कि शेड्यूल कास्ट कैटेगरी से बिलोंग करती हैं, तो आपका जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वह 115 से 120 में रहने का संभावना है। और जबकि एस टी कैटेगरी के लिए 112 से 117 के बीच में जाने का संभावना है। और अगर आप ई एक्स सर्विस मैन हैं तो आपका जो कट ऑफ है वह 80 से प्लस ही रहेगा, तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और फ्रेंड्स अगर आपका 110 से, यहाँ पर मैं आपको एक बार और रिपीट करके बता देना चाहूँगा कि अगर आपका 120 या 110 से अधिक मार्क है तो आप फिजिकल के लिए एलिजिबल हैं समझिए, क्योंकि यहाँ पर आपका कोई गारंटी नहीं है कि आपका यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर चांसेस है कि आपका सिलेक्शन हो ही जाए, क्योंकि अगर आपका यहाँ पर नॉमिनेशन में 15 मार्क भी बढ़ा तो आपका यहाँ पर कट ऑफ में आपका आ जाएगा। तो ऐसे में आप यह कह सकते हैं कि आपका अगर 110 से ऊपर है तो आप फिजिकल के लिए अलग ही जाएं, क्योंकि यहाँ पर आपका भी चांसेस है कि हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आप तक पहुँचती रहे। Thanks for watching, wish you all the best, bye bye.